डियर स्टूडेंट्स, आज हमें डिस्कस करना है स्पोरुलेशन, जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का सेकेंड मोड है, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जो अनफेवरेबल कंडीशंस के वक्त होता है। ऑर्गेनिज्म जैसे कि अमीबा है, वो अपने सीडोपोडिया को अंदर खींचते हैं और वो राउंड शेप जो है वो इख्तियार कर लेते हैं। वो क्या करते हैं, वो अपने इर्द गिर्द थ्री हार्ड लेयर्ड सिस्ट बनाते हैं जो उनको प्रोटेक्ट करता है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं encystation. Next point, favourable conditions के दौरान जो न्यूक्लियस होता है एंसेस्टर अमीबा का, वो मल्टीपल डिविजन्स में चला जाता है और बहुत सारे अमीबा की फॉर्मेशन हो जाती है। इन्हीं स्ट्रक्चर्स को कहते हैं सीडोपोडियोस्पोर्स और इस प्रोसेस को कहते हैं स्पोरुलेशन। तो क्या हो जाता है, जो सिस्ट ये अपने इर्द गिर्द बनाते हैं ये रप्चर होता है, यानी फट जाता है और रिलीज़ करता है सारे नए अमीबा जो बन गए होते हैं। प्लाज्मोडियम में क्या होता है, ये प्रोसेस जो है एक स्पेसिफिक स्टेज पे होता है उनके लाइफ साइकिल में। आपको ये नीचे डायग्राम नज़र आ रही होगी स्पोरुलेशन इन अमीबा। यहाँ पे आपको न्यूक्लियस नज़र आ रहा होगा, न्यूक्लियाई नज़र आ रहा होगा और स्पोर मेम्ब्रेन भी। बडिंग जो है एक ऐसा मेथड है जिसमें एक एनिमल जो है उसके बॉडी पार्ट्स जो होते हैं, कुछ बॉडी पार्ट्स की सेल जो होती है वो चली जाती है रिपीटेड माइटोटिक सेल डिवीजन में। तो क्या होता है, इस वजह से फॉर्मेशन हो जाती है ओवरग्रोन रीजन जो होते हैं सेल मासेस के। तो ऐसे रीजन्स जो सेल मासेस के होते हैं जो बनते हैं माइटोसिस से, उसे कहते हैं बड। एक यंग एनिमल जो है वो इसी बड से ही डेवलप होता है और अपने आप को डिटैच करता है पेरेंट बॉडी से और रहता है as an individual animal. Next point, ऐसा बड जो प्रोड्यूस होता है बॉडी के आउटसाइड उसे कहते हैं exogenous bud, example hydra. Next point, enveloped cell masses developed towards inside of the body are called as internal buds. ऐसे सेल मासेस जो डेवलप होते हैं बॉडी के अंदर से उसे हम कहते हैं इंटरनल बड्स और जुम्यूल्स। सच जुम्यूल्स हम देख सकते हैं फ्रेश वाटर स्पॉन्ज में, एग्जाम्पल स्पॉन्जुला और marine water sponge, example Sycon. ई जुम्यूल जो है इससे नया ऑर्गेनिज्म राइज होता है, इसे हम कहते हैं एंडोजीनस बडिंग। आपको यहाँ पर डायग्राम नज़र आ रही होगी जिसमें बडिंग इन हाइड्रा आपको दिख रहा होगा। पहले एक छोटा सा बड निकला, फिर बड की मतलब ग्रोथ हुई, फिर आप देखेंगे तीसरे स्टेज में क्या हुआ, बड जो है वो एग्जैक्टली जब ग्रो हुआ बराबर आइडेंटिकल है अपने पेरेंट के जैसे। फिर आपको बडिंग इन यीस्ट दिख रहा होगा नीचे A B S C and D. पहले न्यूक्लियस एंड वैक्यूल है उसके पास, बी में डेवलप हुआ बड और न्यूक्लियर डिवीजन हुआ, सी में बड आपको नज़र आ रहा है और डी में मदर सेल और बड आपको सीधे नज़र आ रहा है। उसके बाद ये मदर सेल से डिटैच होगा और यहाँ से आपको जुम्यूल नज़र आ रहा है।
इनर मेम्ब्रेन है, आर्कियोसाइट्स है, आउटर मेम्ब्रेन है, माइक्रोपाइल है और मोनेक्सन स्पाइक। अब है फ्रेगमेंटेशन, ये चौथा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। इस मेथड में क्या होता है, बॉडी जो है वो ब्रेक होती है सेवरल फ्रेगमेंट्स में या सेवरल डिफरेंट पार्ट्स में हम बोलेंगे। फिर हर एक फ्रेगमेंट से क्या होता है, एक नया इंडिविजुअल जो है बनता है और वो एक कंप्लीट इंडिविजुअल होता है, ठीक है। इस कैपेसिटी को हम कहते हैं regeneration. Example planaria, hydra, starfish etcetera. नीचे आपको दिख रहा होगा रिजनरेशन इन प्लानेरिया, ठीक है। This was all about asexual reproduction and its modes in animals.